वाइट कट आउट काउंट कानों में मैचिंग जुमके मरिनाल ठाकोर ने अपने कांस लुक से फिर उड़ाए फैंस के होश कांस 2023 में मरिनाल ठाकोर ने अपना डेब्यू किया फ्रेंच रिवेरा में आक्ट्रेस ने अपने बैक टू बैक सभी लुक से काफी सब को इंप्रेस किया है कांस के फाइनल लुक में भी मरिनाल ठाकोर पूरी तरह से चागई जी हाँ मरिनाल ठाकर ने इस साल कांस के रेट कारपेट पर बेहत इनुवेटिव लुक के साथ काफी लाइम लाइट बट और ली और उनकी काफी ज्यादा तारीफे भी हो रही है मरिनाल ने कांस में हर बार एक से बढ़कर एक लुक लेकर काफी सब को इंप्रेस भी कर दिया इसी के साथ उन्हें फैशन इस्टा भी कहा जा रहा है मरिनाल ने कांस के अपने फाइनल लुक के लिए फालगुदी एंट शैन पिकॉग गाउन का आईवेरी कस्टम मेड वाइट कट आउटफिट गाउन वेर किया हुआ था हैट्रेस अपने इस लुक में भी कमाल की लगी उन्होंने कांस के रेट कारपेट पर अपने आदाओं का खूब जादू भी चलाया म्रिनाल ने क्रिश्यन लाबाउचन के शूज और वेल्टर्स वोल्ट के जुमके और महेश नोटा नंदास च्वैलरी की रिंग के साथ अपने इस लुक को कम्प्लीट भी किया था म्रिनाल ने फेस्टिवल में वो डंका ब्राइंट गे ग्रे गूस को रिप्रेजेंट किया है म्रिनाल का आइवेरी गाउन वन शूल्डर डेंकोल्टेस एक्सपोजिंग नेकलाइन के साथ था शूल्डर और कमर पर कट आउट रखा गया था जो कि म्रिनाल के ग्लैम लुक को और भी ज्यादा स्टनिंग बना रहा था शूल्डर पर एक एंबलिष्ट ब्रोच, शिमरी सैक्वीन और ड्रस के फ्रेंक पर बीट अनमेल शीट ट्रफल डिजाइन के साथ शीर फिदर वाली ट्रेंड म्रिनाल के गाउन को और भी ज्यादा खुबसूरत बना रही थी म्रिनाल अपने इस आउटफिट में कमाल की लग रही थी उनोने साइट पार्टेड, ओपन लॉक्स, डाक ब्रोज, रूज चीको बेंस, सॉफ्ट पिंक नूज लिप शेट, वहीं ग्लोइंग हाईलाइटर, लैशेज पर मसकारा और ग्लाम पिक्स के लिए स्टबल आईशेड़ो कैरी किया हुआ था मिनिमल मेक अप आक्ट्रिस के गाउन के हेवी एंबलिश्टेस को काफी ज़्यदा कम्प्लीट भी करता हुआ नज़र आया वर आपको मिनाल ठाकुर का कांस के ये सारे लुक कैसे लगे हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें